हेलो फ्रेंज, वेलकम टु माई चैनल तरफीस रेसिपी फ्रेंज, दिवाडी माँ गणीबदी स्वीट बनती होई छे पन एमानी साउथी इजी स्वीट मगस मगस कुबज इजीली अने कुबज आरामती प्रिपर्थे जाई छे तो जो बिगिनर्स छे जेलोको पैली वाली वार स्वीट बनावता होई एलोको माटे खुबज कामनी वस्तु छे तो चलो आज आपणे बनाविये छे मगज मगज बनावा माटे मेलीधो छे 500 ग्राम जेटलो चाणानू करकरो लोट मगज माटे खुबज जरूरी छे एनू माप अने माप प्रमाणे जो मगज बनावा माँ आवे तो खुबज सरसे नू रिजल्ट मणे छे तो करकरो लोट लेवानों छे 500 ग्राम 500 करकरा लोटनी साथे लिधी छे शाकर 300 ग्राम जे टली साकर लेवानी छे नौर्मल जी आपने घर मकल शाकर भाल्य माप परिए ये में अने इनी साथे 200 ग्राम जेकलू घी लेवानू छे 3ड़ी लोट 300 ग्राम जाखर अने 200 ग्राम घी फ्रेंट्स आ प्रमाणे जो लेवा मा आउसे तो खुबच सरस्ती रिजर्ट मढशे हवे आपड़े घी ने एक कडाई नी अंदर एड करिये छी आने चणाना लोट ने सवती पला तो आपड़े शेक वानों छे कर करो चणाना लोट लिदो छे एकले खुबच सरस्त एनू रिजर्ट मढ़े छे एने कणी पाड़वानी जरूर नथी होती जेम घी गरम थाई जाए एकले आपड़े एनी अंदर एड कर सू चणानों लोट सरकी रिते हवे घी मा मिक्स करवानों छे चणानों लोट अने खुबच सरस्ती भेडवी ने एने खुबच मीडियम आच पर खुबच मीडियम गैस्ती फ्लेम पर आपणे एनने शेकवानों छे धीमे धीमे शेक है एलो चणानों लोट अने खुबच सरस एनू टेक्शर आउसे एनू टेस्ट आउसे तम में जो इसो को छो के चणान लोट मिक्स कर्या पच्छी एकदम ड्राई थाई गयू छे तो फ्रेंट्स आटाई में फेल थासे के तमने बधू घी एड़ करवू पन घी बधू एड़ करवानी जरूर न थी कारण के धीरे धीरे लोट शेका से एम घी पन चुटू पड़ से चेकावा थी लोट पन खुबज हडवो थासे अपनने मिक्स करवामा आने हलावामा खुबज परक लागवा मन्ट से फ्रेंट्स सर्खी रीते धीमे धीमे एने सेकवानू छे आने मिक्स करता जावू एम नम छोड़ी देसो तो चणान लोट बढ़ी जशे एटले एने म प्रेंट्स जेम जेम शेका से एमे में माते घी छोटू पड़ से आने लोट पन खुबज हडवो थाई जासे जारे तम में जोई शोको चो के हूँ जारे लोट ने पलटू छूनी चे थी उपार लाव छू तो इननों कलर पन खुबज लाइट था एलो होई जारे पन घरम चणानों लोट शेका तो होई कि चणानों लोट नी काई मिठाई बनती होई ने तमारा घरमा तो खुबज सरस्वगन्ध पेलाय चती होई छे पन साथे साथे त्रण घर दूर एनी वास पोचे छे जो इत्रण घर दूर थी पन खबर पड़ी जाएके तमारा घरमा का एक चणानो लोट नी मिठाई बने छा खुबज धीमा तापे खुबज सान ती थी चणानो लोट शेकवानो छा अने इस शेक्या पच्छीज खुबज सरस्मजानो मगज तयार थाई छा फ्रेंड्स सरस्ती सेकाई जाई इन अमाटे हला उतार हुँ कुब जरूरी छे तमें जोई शोको छो फ्रेंड्स एकदम लिक्वीडी थाई गयू छे एमाथी घी चुटू पढ़वा मन्डियू छे एटले आपनो लोट शेका तो जाई छे धीमें अने एमाथी घीरे धीरे घी पन चुटू पढ़तू जाई छे तो फ्रेंड्स तमने मारी जो रेसिपीज गमें तो प्लीज मारी चैनल न लाइक बटन क्लिक करी देजा फ्रेंड्स खुबत सरस्ती शेका आवा मन्डियू छे लोट अने धीरे धीरे हवे एमा बबल्स पन आवा मन्ड से अने बबल्स आउसे एटले एने मिक्स करवू एने हलावो खुबत जीजी थाई जाई छे तमने जो इशे को छो के हलको ब्र बश्छी शेकाई गयो छे तो बस हमें आपड़े चणाना लोट मां एक अलक थी टेक्शर आप्पा माँटे एक अलक थी टेश्ट कस्ट माँटे एनी अंदर एड करिए छिए 1 फोथ कब जिटलू वाम बट मिलक 10 expend मिलक एड करवानू छेए वन पोद कब जेटलू धीरे धीरे गरम गरम चाणाना लोटनी अंदर आपने धीरे धीरे मिक्स कर सू तो तम्हें जो इशेको छो खुबत सरस एवी जाड़ी पड़े छे बबल साव से अने जाड़ी पड़ से एटले तरत ज लोट मां पड़ेलू दूद चे छे इबड़ी जाशे अने एक मावानी इफेक्ट आऊशे प्लस चणाना लोटने एक कणी दार इफेक्ट आपे छे जे मगज मां खावा मां बुवच सरस लागे छे एटला माटेज एड करवा मां आवे छे हलकुसू दूद तमें जोई शकोचो के टोटल लेनू टेक्ट्चर चेंज ताई गाई उचे दूद एड करवा थी धिरे धिरे तमें दूद एड करता जाशो दूद बद बड़ी चे शे अन दूद मा रहलू पाणी बद बड़ी चे शे मावो बनी चे शे दूद नू अने खुबद चरस चणानलोट नू टेक्ट्चर आवी चे शे तो बस आबदा बबल्स खतम थाई त्या सुद्धी आपड़े इने शेकवानू छे अने एकदम ड्राई एवो चणानलोट रडी थाई ने तैयार थाई चे शे तो फ्रेंच समय जोई शे कोछो के सरस्ती टेक्ट्चर नू आवी गई चे अने चणानलोट पन एकदम अज ट्राई थाई गई चे तो बस हवे अपड़े ग्यास ने टन आफ करसू अने चणानलोट ने एकदम अज ठंडो थावा देशू तो ज्या सुदी अपड़े चणानलोट ने ठंडो थावा देए ची ये त्या सुदी माँ साकर ने पिसी ने तैयार करी लई ये फ्रेंस खुब बच ठंडो करवानो चे साकर ने पिस्वा नी चे एक मिक्षर ग्राइंडर नी अंदर एड करी दऊचू 300 ग्राम जेटली अपड़ी साकर नौर्मली फ्रेंस मगजनी अंदर साकर दड़ेली नाखवा मा आवे चे या तो एकदम भारिक साकर मड़े इसाकर नाखवा मा आवे पण बद्धी चग्या अवेलेबल नाथी होती एटला माटे में नौर्मल घरनी साकरत लेदी चे पण एनी अंदर हलका हलका दाना मतलब एक कणी जेवी साकर नी बाकी रहे त्यां सुदीज अपड़े ने पिसवानी चे एटले बुवज फाइन पाउडर नाथी करवानो बाकी में गार्निशिंग माटे लीधा चे थोड़ा पिसता अने चारोडी फ्रेंट्स छोएशो कोछो तमें के एकदम फाइन पाउडर नाथी करियो पन सलखी रिते साकर ने पिसी लेदी चे एक बेक कणी अववी जरूरी चे पिसता अने चारोडी ने में सरस्ती सलााइस करी लिधा चे पिसता अववे अपड़िए च्णा ना लोटनी अंदर ऐड करिये छी ये साकर एकदम तंडो थाई गल चे चणानो लोट अने थंडा थाया 35 आपड़िए चनाना लोटनी अंदर साकर एड करवानी छे जो गरम हसे तो साकर मा रहेलू पाणी छेटू पड़ी चासे अने मगज ये बगड़ी चासे तो धीरे धीरे हमें अपने साकर ने मिक्स करी लेशू खुपत सरस्ती चनाना लोटनी अंदर भेड़ुई देवानी चे साकर अपने हाथे थी हैंडल करिये छेए एटले फ्रेंच तमें जो इशको चोके एक दम श्ठंडो थाई गयो छे चनाना लोटनी मिश्रन तमें जो इशको चोके सरस्ती साकर भड़ी गई चे अन्ने एक एन्ने मसल बाती कुबज सरस्ती एन्नो टेक्शर आऊ से अन्ने इमा ती घी पन चोटू पड़ से एले बे पांच मिनित एन्ने मसल वो खुबज चरूरी चे तो फ्रेंच रडी चे हमें अपने एन्ने पातरी देए हुँ मगजनी बर्फी बनावी चे एटला माटे थाड़ी मा पातरो चे अगर चे तमारे मगजनी लाडूडी बनावी होई तो तमें आ टाइमें एमा थी लाडूशिप पनापी सको चे बर्फी बनावी चे एटला माटे थाड़ी ने एक चमची जितला घी थी ग्रीस करवानी चे सरस्ती बद्धी चग्याए घी फेलावी ने थाड़ी नी अंदर आपने मगजनी मिश्रण आड करी देशू तो फ्रिंच बद्धी बद्धी मगजनी मिश्रण हूँ थाड़ी नी अंदर आट करूँ चू अने इने फ्लेट करवानों चे हाथे दीच फ्लेट करिये ची है अने फ्लेट करीने सर्खी रीते बद्धी जग्याए फेलाई जाई पच्छी अपड़े एक चप्टा वाटका नी मदद थी एनने सर्खी रीते ग्रीस कर सू तो फ्रेंच आज जोईश कोच चप्पट वाटको होई इना मदद थी असी घसी ने एनने ग्रीस करवानू छे अग्रीस करवानू रीजन एटलू छे के एनी उपपर एक सरस्ती शाइनिंग आवी जाए स्मूथ ने सावी जाए अन्ने मगज उपर नू जे पड़ छे एक खुबद सरस बनी जाए तो फ्रेंच जोईश कोच चो तमें उपर एक आइनिंग पन आवे छे एमा आपणे घी वधू एड़ करवानी जरूर पन नती होती के उपर ती ग्रीसिंग माटे पन घी एड़ करवानी जरूर नती तो एक तम स्मूथ सर्फेस थाईन रेडी छे हावे इनने आपणे गार्निश कर सू चारोडी अने पिस्तानी कत्रण आपणे इनने गार्निश करिये छे ये खुबत सरस देखाव मां मगजनी बर्फी लागे छे अने टेस्ट मां तो फ्रेंट्स अन्बिलेवबल आदिवाडी मां जरूर बनाव जो अने जरूर खाजो हावे आपणे उपर थी फरी थी एक वर वाटको ने फिर वी देशू जने लिदे चारोडी अने पिस्ता इप्रोपर मगजनी साथे मगजना मिश्रण नी साथे चोटी जाए इफ मज राक्यो हो तो मगजनी उपर थी चारोडी अने पिस्ता निकड़ी जात हावे धीरे रही ने एने कट करी लईये छिए कट करी ने आपणे एने रेवा देवानू छे एराूंद 3-4 एक γण शोधी अपणे आपणे ए मज रेवा देवानू छे मिश्रण ने चे% ऑछि एमानू घी खुबत सरस्ति सेट थाईं ह GPA घई हसे बर्ख़पी पन खुबत सरस्ति सेट थाई गई हसें अने पछिय अपणे इपी से स्कुबच सारी रेते काड़ी सक्सूँ तो फ्रेंट्स चोयू न तम्हें कितले जट पड़ थी अनसरस मजानू मगज बनीने तयार थाई अच्छे बस स्टेप बाई स्टेप प्रेसिपी फॉलो करों अने फॉलो करी ने तम्हें जरूर बनाऊ जाओ बनावी ने प्